दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, Jharkhand में मौसम में होगा बदलाव, बढ़ेगी ठंड। Jharkhand में नए वर्ष में मौसम में भी बदलाव होने वाला है। मौसम विभाग केंद्र ने बदलाव को लेकर पूर्वानुमान लगाया है, जिसके अनुसार रविवार से Jharkhand में शीतलहर चलने की संभावना है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि तापमान में चार डिग्री तक की गिरावट होगी। बता दें कि Jharkhand में हवाओं ने अपना रुख बदला है। धूप तेज जरूर लग रहा है, लेकिन हवा में ठंडक है। पीएम मोदी की मां के निधन पर मुख्यमंत्री hemant soren ने दी श्रद्धांजलि। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां के निधन की खबर के बाद राजनीतिक दलों के नेता श्रद्धांजलि दे रहे हैं। Jharkhand में मुख्यमंत्री hemant soren ने शोक प्रकट करते हुए विनम्र श्रद्धांजलि दी है। मुख्यमंत्री hemant soren ने अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट करते हुए लिखा, माननीय पीएम जी की माता जी के निधन का समाचार सुनकर गहरा दुख हुआ। माता पिता का नुकसान अपूरणीय है और दुख की इस घड़ी में मैं अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ। उनकी दिवंगत आत्मा को शांति मिले। Jharkhand की भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर जारी। झारखंड लोक सेवा आयोग ने जेपीएससी एग्जाम का वर्ष 2023 का एग्जाम कैलेंडर लॉन्च कर दिया है। अब उम्मीदवार जान सकते हैं कि Jharkhand की बड़ी परीक्षाएं इस साल किस तारीख पर आयोजित होंगी। इस हिसाब से वे अपनी तैयारियों को आगे बढ़ा सकते हैं। जो छात्र पहले ही Jharkhand पीएससी की बड़ी परीक्षाओं का हिस्सा बन चुके हैं, वे परीक्षा तिथि देखने के लिए आधिकारिक वेबसाइट पर जा सकते हैं। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में होगी मातृभाषा की पढ़ाई। Jharkhand के सरकारी विद्यालयों में पहली से तीसरी में मातृभाषा में ही पढ़ाई होगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग रोड मैप तैयार कर रहा है। इसको लेकर मंगलवार से मातृभाषा आधारित बहुभाषी शिक्षण प्रक्रिया के लिए तीन दिवसीय कॉन्क्लेव की शुरुआत की गई। इसका उद्घाटन Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने किया। खबरों को माने तो अगले पाँच साल में सभी चौंतीस हजार पाँच सौ प्रारंभिक स्कूलों में इसकी शुरुआत की जानी है। इसका रोड मैप तैयार करना है ताकि हर स्कूल की पहली से तीसरी कक्षा तक मातृभाषा में पढ़ाई हो सके। Jharkhand में चालीस लाख लाभार्थियों के खाते में भेजे गए नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपए। Jharkhand के सीएम श्री hemant soren ने अपनी सरकार के तीन वर्ष पूरे होने पर तीन योजनाओं के तहत सैंतीस लाख से अधिक लाभार्थियों के खातों में लगभग नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपए जमा कराए। मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा कि पिछले तीन साल बहुत चुनौतीपूर्ण रहे। राज्य में कोविड नाइन्टीन महामारी को झेला, जहां अर्थव्यवस्था और जीविका के विकल्प थम से गए थे। उन्हें नहीं लगता कि पिछले बीस साल में Jharkhand की किसी भी सरकार ने ऐसी चुनौतियों का सामना किया होगा, लेकिन सभी लोगों की मदद से हर आपदा को अवसर में बदलने में सफल रहे। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार राज्य के सभी वर्गों के लोगों के लिए रात दिन मेहनत कर रही है।
Jharkhand में 7 जनवरी से शुरू होगी 12 जिलों में आरटीपीसीआर टेस्ट। Jharkhand के 12 जिलों में आरटीपीसीआर लैब में 7 जनवरी से कोरोना की टेस्टिंग शुरू होगी। हेल्थ डिपार्टमेंट ने कोरोना के नए वेरिएंट बी एफ पॉइंट सेवन से निपटने के लिए इन जिलों में आरटीपीसीआर टेस्ट शुरू करने के निर्देश संबंधित सिविल सर्जनों को दिए हैं। अभी तक इन जिलों के सैंपल टेस्ट के लिए दूसरे जिलों के मेडिकल कॉलेजों या सदर हॉस्पिटलों में भेजे जाते थे। खबरों को माने तो सरायकेला, खरसावां, Simdega, खूंटी, रामगढ़, पाकुड़, कोडरमा, लोहरदगा, जामताड़ा, लातेहार, चतरा, गिरिडीह, गढ़वा ये उन जिले हैं जहां पर 7 जनवरी से जांच शुरू करने के निर्देश दिए गए हैं। 2023 में Jharkhand को मिलेगा तीन एयरपोर्ट का तोहफा। नए वर्ष पर Jharkhand में तीन और हवाई अड्डे खुलेंगे। इनमें tata, bokaro एवं दुमका हवाई अड्डा शामिल हैं। ये हवाई अड्डा विमान परिचालन को तैयार हैं तथा उड़ान शुरू करने के प्रयास तेजी से चल रहे हैं। Jamshedpur के सोनारी हवाई अड्डा से tata कंपनी के प्राइवेट विमानों का परिचालन हो रहा है। यहां से कमर्शियल विमान सेवा आरंभ करने की कोशिश जारी है। bokaro और दुमका हवाई अड्डा लगभग तैयार है। दोनों हवाई अड्डे अभी लाइसेंस लेने की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं। bokaro हवाई अड्डे के लिए sail और दुमका के लिए राज्य सरकार लाइसेंस लेने की प्रक्रिया में सम्मिलित हैं। इन तीनों हवाई अड्डे से उड़ानें आरंभ की जाएंगी। बता दें कि इस वर्ष रांची हवाई अड्डे के बाद प्रदेश को देवघर हवाई अड्डे की सौगात मिली। 2023 में इतने दिन बैंक रहेंगे बंद। नौ वर्ष 2023 की शुरुआत से पहले ही भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने बैंक छुट्टियों की लिस्ट जारी कर दी है। ऐसे में आप वर्ष 2023 बैंक छुट्टियों की लिस्ट जरूर चेक कर लें। देश में बैंक साल भर के दूसरे और चौथे शनिवार और रविवार को भी बंद रहेंगे। हालांकि यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि इन बैंक छुट्टियों के बावजूद ग्राहक अपने कुछ बैंक कार्यों को करने के लिए नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग का उपयोग कर सकते हैं। Jharkhand में नए वर्ष में इन शिक्षकों के सैलरी में होगी बम्पर वृद्धि। Jharkhand में कार्यरत इकसठ हजार से अधिक पारा शिक्षकों को Jharkhand सरकार नए वर्ष पर बड़ा तोहफा दिया है। सरकार ने अगले साल जनवरी माह से मानदेय में चार प्रतिशत की वृद्धि का ऐलान किया है। हालांकि इसका लाभ उन पारा शिक्षकों को ही मिलेगा जिनकी सेवा संतोषप्रद होगी और जिनके शैक्षणिक व प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों का सत्यापन हो चुका है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने इसे लेकर सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों को आदेश जारी कर दिया। सहायक अध्यापक सेवा शर्त नियमावली 2021 लागू होने के बाद पहली बार पारा शिक्षकों के मानदेय में यह वार्षिक वृद्धि होगी। नियमावली में प्रत्येक साल मानदेय में चार प्रतिशत वृद्धि का प्रावधान किया गया है।
बीते 24 घंटे में सामने आए कोरोना संक्रमण के 243 नए मामले। भारत में कोविड 19 के 243 नए मामले सामने आए हैं, जिससे कोरोना वायरस के संक्रमितों की संख्या शुक्रवार को बढ़कर चार दशमलव चार छः करोड़ हो गई है। जी हां, और इसी के साथ उपचाराधीन रोगियों की संख्या बढ़कर 3609 हो गई है। बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा शुक्रवार को सुबह आठ बजे ताज़ा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार संक्रमितों की कुल संख्या चार करोड़ छियालीस लाख अठहत्तर हजार एक सौ अंठावन हो गई और पिछले 24 घंटे में महाराष्ट्र में संक्रमण से एक व्यक्ति की मौत होने के बाद मृतकों का आंकड़ा बढ़कर पाँच लाख तीस हजार छः सौ निन्यानबे हो गई है। वहीं मंत्रालय ने यह जानकारी दी है कि दैनिक संक्रमण दर शून्य दशमलव एक एक प्रतिशत रही, जबकि साप्ताहिक संक्रमण दर शून्य दशमलव एक छः प्रतिशत रही। दरअसल मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटे में दो लाख तेरह हजार अस्सी नमूनों की कोविड नाइन्टीन संबंधी जांच हुई। वहीं स्वास्थ्य मंत्रालय की वेबसाइट के अनुसार उपचाराधीन मरीजों की संख्या कुल मामलों का शून्य दशमलव शून्य एक प्रतिशत है, जबकि रिकवर होने की राष्ट्रीय दर बढ़कर अंठानबे दशमलव आठ शून्य प्रतिशत हो गई है। पीएम मोदी इस बार भी स्टूडेंट, टीचर्स, पेरेंट्स के साथ करेंगे परीक्षा पे चर्चा। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय पिछले साल 2021 की तर्ज पर इस साल भी बोर्ड परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम आयोजित करेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोर्ड परीक्षाओं से पहले पीपीसी 2023 के जरिए छात्रों, शिक्षकों और अभिभावकों से बात करेंगे। बता दें कि इस सेशन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी छात्रों और शिक्षकों के साथ बातचीत करने के लिए लाइव जाते हैं। परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के लिए अभी पंजीकरण जारी है और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस 30 दिसंबर 2022 को बंद हो चुका है। पीपीसी 2023 प्रतियोगिता के विजेताओं को प्रधानमंत्री मोदी के साथ कार्यक्रम में शामिल होने का मौका मिलेगा। इसके अलावा उन्हें प्रशस्ति पत्र और परीक्षा पे चर्चा का किट भी दिया जाएगा। पिछले शिक्षण सत्र के लिए परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम 1 अप्रैल 2022 को आयोजित हुआ था। हालांकि इस सत्र के लिए अभी तारीख का ऐलान नहीं हुआ है। सड़क दुर्घटना में ऋषभ पंत बुरी तरह घायल, खुद चला रहे थे कार। भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी ऋषभ पंत की मर्सिडीज कार का दिल्ली से घर लौटते समय बड़ा हादसा हो गया। रुड़की के नारसन बॉर्डर पर हमदपुर झाल के समीप मोड़ पर उनकी कार का एक्सीडेंट हो गया। कार का शीशा तोड़कर वह समय रहते स्वयं बाहर निकले, जिसके बाद कार में आग लग गई।
कार में ऋषभ पंत अकेले थे, वे खुद गाड़ी चला रहे थे। जिस स्थान पर क्रिकेटर ऋषभ की कार दुर्घटनाग्रस्त हुई, वह ब्लैक स्पॉट है। हादसे के कारण नींद की झपकी आने का अनुमान लगाया जा रहा है। उन्हें देहरादून स्थित मैक्स हॉस्पिटल लाया गया। डॉक्टरों के अनुसार ऋषभ पंत के माथे और पैर में चोट आई है। सुप्रीम कोर्ट ने व्हीकल एक्सीडेंट क्लेम के लिए बनाई नई एसओपी। मोटर दुर्घटना क्लेम मामले में जल्द से जल्द निस्तारण के लिए सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को बड़ा आदेश जारी किया है। मोटर एक्सीडेंट क्लेम केस के लिए अब हर थाने में एक अलग यूनिट बनेगा। इस यूनिट एक्सीडेंट के मामलों को इन्वेस्टिगेट और क्लेम संबंधी सभी केसों को तीन महीने में ट्रिब्यूनल को सौंपेगा। सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार देश के सभी राज्यों को अपने थानों में मोटर एक्सीडेंट्स क्लेम की जांच के लिए एक अलग यूनिट बनाना होगा। तीन महीने के भीतर पुलिस की स्पेशल यूनिट को जांच रिपोर्ट क्लेम ट्रिब्यूनल को सौंपना होगा। किसी भी व्हीकल के एक्सीडेंट की जानकारी होने के बाद संबंधित थानेदार उस एक्सीडेंट का एफआईआर दर्ज करेगा। वह धारा एक सौ उनसठ के तहत एफआईआर दर्ज होगा। एक्सीडेंट क्लेम संबंधित रिपोर्ट को तीन महीने के भीतर क्लेम ट्रिब्यूनल को सौंप देगा। थानों में, जी हाँ, थानों में स्पेशल यूनिट बनाने का आदेश सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एस ए नाजीर और जस्टिस जे के महेश्वरी की बेंच ने दी है। बेंच ने आदेश दिया है कि किसी भी व्हीकल एक्सीडेंट के बाद जांच अधिकारी मोटर वाहन संशोधन, जी हाँ, संशोधन नियम 2022 के डायरेक्शंस के अनुसार काम करेगा। वह दुर्घटना के 48 घंटे के भीतर एक्सीडेंट की फर्स्ट रिपोर्ट क्लेम ट्रिब्यूनल को देगा।